नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको कच्चे केले के फ्राई बना के दिखाने वाली हूँ, जिसे आप आसानी से घर पे बना सकते हो। मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी सिंपल सी रेसिपी बनाऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आपको सबसे पहले केला फ्राई बनाने के लिए एक कच्चा केला लेना है, जो ज़्यादा पका ना हो। तो उसके बाद आपको उस केले को छील लेना है। तो ये देखिए, अभी मैंने इस केले को छील लिया है। तो उसके बाद हमें अभी इसके छोटे छोटे पीसेस बनाने हैं। तो आपको ऐसे बीच में से इस केले को काटना है। अगर आप चाहो तो पूरे केले के भी इसके लंबे लंबे पीसेस बना सकते हो, मगर मैंने इसे बीच में से काट के इसके छोटे छोटे पीसेस बनाए हैं। तो उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच garam masala powder डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर आखिर में हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्ची पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इन सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स करना है और एक 10 या 15 मिनट तक इसे मैरिनेट होने के लिए रख देना है। तो ये देखिए, अभी मैंने गैस पे तवा भी चढ़ा दिया है फ्राई करने के लिए। फिर उसके बाद हमें डो के लिए दो चम्मच मैदा लेना है। अगर आप चाहो तो बेसन या सूजी भी डो के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद हमने जो मैरिनेट किए हुए केले हैं उसे हमें इस मैदा में अच्छे से घोलना है और इन सारे केलों को हमें फ्राई कर लेना है। तो मैंने अभी तवे पे सारे केले डाल दिए हैं। तो अभी हमें इसमें तेल डाल के इन्हें दोनों तरफ से अच्छे तरह से फ्राई कर लेना है।
तो ये देखिए, अभी हमारे केले दोनों तरफ से अच्छे तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में कच्चे केले के फ्राई बना सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नई वीडियो में। तो thanks friends watching my video.